में हम फिर से लेके हाजिर है एक न्यू अमेजिंग स्टोरी। तो चलिए मिलकर स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की स्टार्टिंग एक तलवार से होती है, जिसमें बहुत सारी अद्भुत शक्तियाँ होती है। लेकिन ट्विस्ट की बात ये होती है कि इस तलवार को सिर्फ और सिर्फ डीमन की वाइफ ही यूज़ कर सकती है और उसे देख भी सकती है। ये कहानी एक ओल्ड लेडी एक यंग गर्ल को सुना रही होती है, जो कि ओल्ड लेडी की कस्टमर होती है। यंग गर्ल ये सब सुनकर हंसती है और सभी बातों को एक दुखद कल्पना मानती है। यंग गर्ल इन सभी बातों से ज़्यादा एक टॉर्करिश रिंग में इंटरेस्टेड होती है, जो कि कचरे में दफनाया हुआ होता है। कस्टमर ओल्ड लेडी को गुड बाय विश करती है, बट ओल्ड लेडी उसको एक लास्ट एडवाइस देती है कि लाइफ के एंड मोमेंट्स में अपने सबसे बड़े विश भगवान से मांग लेना। आगे से सीन में हम देखते हैं कि एक लड़का एक घर के बरामदे में एंटर करने की ट्राई करता है, बट तभी एक जेंटलमैन उसको रोक देता है। वो जेंटलमैन लड़के से कहता है कि अगर उसने घर में एंटर करने की कोशिश की तो वो कभी भी अपनी माँ को दोबारा देख नहीं पाएगा। लड़का ये बात नहीं समझ पाता कि जेंटलमैन ये सब कैसे जानता है। जेंटलमैन उसके लंच और क्लास टेस्ट के बारे में सभी आंसर दे के वहाँ से चला जाता है। ये जेंटलमैन और कोई नहीं बल्कि हमारे कहानी के मेन लीड होते हैं और इस जेंटलमैन का नाम होता है Kim Shin. आगे हम देखते हैं कि गोरियो के समय में ये Kim Shin वहाँ के सम्राट के श्रेष्ठ तलवार चलाने वाले योद्धा होते हैं। Kim Shin अपने प्लेस के लिए वफादार होते हैं, लेकिन एक दिन Kim Shin पर राजद्रोह का आरोप लग जाता है और सभी लोग Kim Shin को समर्पण करने के लिए कहते हैं। तभी सम्राट के बाकी के योद्धा Kim Shin को मार देते हैं। वहां पर उपस्थित कुछ लोग इस बात के खिलाफ जाने की कोशिश करते हैं, पर राजा सभी को धमकी देते हैं कि अगर किसी ने भी ऐसा करने की कोशिश की तो उन्हें भी मार दिया जाएगा। किसी को भी Kim Shin की बॉडी को टच करने या ले जाने की अनुमति बिल्कुल नहीं होती, बल्कि उसकी डेड बॉडी को खेत में फेंक दिया जाता है। अपनी ज़िंदगी के आखिरी पलों में Kim Shin रानी को याद करता है। आगे की स्टोरी सियोल से स्टार्ट होती है, जहां हम देखते हैं कि एक लड़का एक कार से टकराया हुआ होता है, जिसे देखकर आसपास के सभी लोग जमा हो जाते हैं। सभी उस इंसिडेंट को समझ नहीं पा रहे होते। तभी एंजल ऑफ डेथ यानी कि ग्रीम रीपर वहां पर प्रेजेंट उस गर्ल की आत्मा को निकाल कर ले जाती है। उसी सेम सिटी में Kim Shin भी होता है। Kim Shin angel of death से मिलकर खुश नहीं होता। वहीं दूसरी ओर Kim Shin जनरल एक ओल्ड मैन के घर उसे मिलने के लिए जाता है। ओल्ड मैन उनसे मिलकर बहुत खुश होता है। वो अपने साथ एक लड़के को लेकर जाते हैं, जो कि उनका future uncle, brother, son of grandson होगा। लड़का ये सब बातें समझ नहीं पाता कि ये सारी क्या बातें चल रही होती है। लड़के को देखकर Kim Shin जनरल को अपने दिनों की याद आ जाती है। तभी सर्वेंट एंड उसका ग्रैंडसन जनरल को गुड बाय बोलते हैं। अभी भी तलवार जनरल के अंदर ही है और वो तब तक बाहर नहीं आएगी जब तक उसकी वाइफ उसे ढूंढ ना ले।
तब तक Kim Shin इमॉर्टल ही रहेगा। आगे के सीन में हम देखते हैं कि Kim Shin नशेड़ियों को पनिश करता है और तभी ओल्ड मैन अपने ग्रैंडसन को अकेले छोड़कर इस दुनिया से चला जाता है और उन्होंने अपने ग्रैंडसन से प्रॉमिस लिया है कि वो हमेशा जनरल के लिए वफादार रहेगा। Kim Shin यंग मैन को उसके दुख बुलाने के लिए कहता है और वो उसे एक शिप पर लेके जाता है जिसे वो अपने दुख भुलाकर थोड़ी देर अपनी लाइफ एंजॉय कर सके। तभी Kim Shin एक लड़के के चिल्लाने की आवाज़ को सुनता है जो पूरी तरीके से घायल होती है। Kim Shin को दूसरों की प्रॉब्लम्स में उलझना ठीक नहीं लगता, वो इससे दूर ही रहना पसंद करते हैं। बट वो लड़की दर्द में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही होती है, जिसे देखकर वो अपने रूल्स के अगेंस्ट जाकर उसकी हेल्प कर देते हैं। कुछ देर बाद ग्रीम रीपर वहाँ पर आता है और वो लगे रेड स्टेन को देखकर समझ आता है कि डीमंस की ब्राइड का बर्थ हो चुका है। आगे की स्टोरी स्टार्ट होती है एट इयर्स के गैप के बाद, तो चलिए मिलकर देखते हैं। अपने नाइनटीन्थ बर्थडे पर Ji Eun-Tak तैयार होती है। Ji Eun-Tak हमारी movie की मेन लीड होती है। उन तक अपनी मदर के साथ बीच पर जाती है। नेक्स्ट डे जब उन तक स्कूल से आती है तो उसकी मम्मी उसे एक बर्थडे केक ऑफर करती है। तभी अचानक से उन तक की मम्मी गायब होने लगती है। वो ये बात महसूस करती है कि अब उसके सामने सिर्फ अपनी मम्मी की सोल है। जैसे वो अपनी मम्मी को गुड बाय बोलती है वैसे ही वो गायब हो जाती है। पर जाने से पहले उन तक की मम्मी एक सेल्स वुमन को उसकी देखभाल करने के लिए बोलकर जाती है। तभी वहाँ पर डेथ ऑफ एंजल आ जाता है और वो ये देखकर शौक में चला जाता है कि उन तक उससे देख सकती है। वो एंजल के साथ जाने के लिए उसे कहती है, बट एंजल इस पर मना कर देता है। तभी सेल्स वुमन उन तक को फ्यूनरल में आने के लिए कहता है। आगे के सीन हम देखते हैं कि दस साल गुजर चुके होते हैं। उन तक अब बड़ी हो चुकी होती है, वो बहुत सुंदर भी हो गई होती है। तभी जनरल को उसके नेफ्यू का कॉल आता है और वो उसे बाहर में आकर उसकी हेल्प करने के लिए कहते हैं। Ji Eun-Tak स्कूल के लास्ट ईयर में होती है। जी उन ने स्कूल में कभी भी फ्रेंड्स नहीं बनाए होते क्योंकि वो घोस्ट को देख सकती थी और सभी घोस्ट को इग्नोर करने की कोशिश करती है, पर वो ऐसा नहीं कर पाती। जी उन जब स्कूल से वापस आ रही थी तो वो जनरल को यानी कि Kim Shin को रास्ते में देखती है। ये दोनों एज अ डेस्टिनी एक दूसरे को देखते हैं। अब तक जी उन की लाइफ बहुत मुश्किल रही होती है क्योंकि उसकी आंटी जो उसका ध्यान रखती थी वो उस, वो उससे ज़्यादा उन तक की मम्मी की दी हुई प्रॉपर्टी का ध्यान रखती है।
यहाँ तक कि उन तक अपने बर्थडे भी अकेले ही सेलिब्रेट करती है। वो वाटरफॉल के पास एक छोटा सा केक लेके जाती है और अकेले में ही केक कट करती है और वो एक विश मांगती है कि उसे एक जॉब और कम परेशान करने वाला बॉयफ्रेंड मिले। और उसकी ये प्रेयर Kim Shin सुन लेता है और वो उन तक को एक बैक वीट बुके भी गिफ्ट करता है। तभी उन तक ये बात समझ जाती है कि उसने Kim Shin को थोड़ी देर पहले ही देखा हुआ था। घर आने पर Kim Shin को ये बात पता चलती है कि उसके नेफ्यू ने बिना उसकी परमिशन के घर रेंट पर दे दिया है और वो भी ग्रीम रीपर को। अब सभी को साथ मिलकर रहना होता है। अपना होमवर्क करते हुए उन तक बुके के बारे में सोचती है। आगे के सीन में हम देखते हैं कि नेक्स्ट मॉर्निंग उन तक काम ढूँढने के लिए जाती है, पर जहाँ भी वो जाती है Kim Shin उसे हर जगह पर मिलता है। फाइनली वो ये बात महसूस करती है कि उसका न्यू फ्रेंड एक डीमन है। वो उसे बताती है कि बचपन से ही उसे सब डीमन की ब्राइड बुलाते हैं। Kim Shin हर जगह उन तक को फॉलो करता है। ये दोनों एक मैजिकल डोर से कनाडा पर पहुँच जाते हैं और दोनों रियलाइज करते हैं कि सच में उन तक डीमन की ब्राइड है। उन तक डीमन से शादी करने के लिए रेडी हो जाती है और ये बात सुनकर Kim Shin ब्लश करने लगता है। इससे पहले उन तक कनाडा कभी नहीं गई होती क्योंकि वो बचपन से ही कोरिया में ही रहती है। उन तक Kim Shin को परेशान करने के लिए एक लड़के से जाके बात करना स्टार्ट कर देती है, बट वो एक घोस्ट निकलता है। Kim Shin अपनी वाइफ को होटल में छोड़कर थोड़ी देर के लिए बाहर चला जाता है। तभी ग्रीम रीपर अपने असिस्टेंट के साथ मिलकर लॉस्ट सोल को ढूँढने में लगा हुआ रहता है। तभी हम यहाँ पे देखते हैं कि एक स्कैंडलाइज कपल एक कैफे में एंटर करते हैं, जिसे सिर्फ ग्रीम रीपर और उसका असिस्टेंट ही देख सकते हैं। इसी कपल में वही लड़का होता है जिसने उन तक की मम्मी को मारा हुआ था। ये बंदा एंजल ऑफ मर्सी के पैरों में गिड़गिड़ा रहा होता है और अपनी ज़िंदगी की भीख माँगता है, बट ग्रीम रीपर मना कर देता है। तभी ग्रीम रीपर को Kim Shin की याद आती है कि वो इमॉर्टल है और वो शांति से मर भी नहीं सकता। लड़की खुश होती है और अपने हस्बैंड को बताती है कि 200 साल बाद वो उसकी ब्राइड होगी। हम देखते हैं कि कपल वापस कोरिया आ चुके हैं और उन तक अपने फ्रेंड को वंडरफुल ट्रिप के लिए thanks बोलती है। हर बार की तरह इस बार भी उन तक का स्कूल अच्छा नहीं चल रहा था। तभी उसे कनाडा में किए हुए चीज़ों की याद आती है कि उसने वहाँ पे कितना एंजॉय किया होता है और वो वहाँ डीमन के साथ दोबारा जाना चाहती है। वो मैजिकल डोर को ओपन करती है और कनाडा के पहुँचने की विश करती है, बट वो बाथरूम में पहुँच जाती है जहाँ वो ये देखती है कि उसकी एक फ्रेंड स्किन केयर कर रही होती है। तभी उसकी फैमिली उसके हैंड में स्पिनच देती है।
उसे खाना बनाने के लिए कहती है। हर बारी की तरह वो इस बार भी घर में आए रिलेटिव्स को ग्रीट करती है और उसे ये धमकी मिलती है कि अगर उसने टाइम से खाना नहीं बनाया तो उसे फैमिली मारेगी। प्रेशर में आकर उन तक जल्दी जल्दी खाना बनाना स्टार्ट कर देती है और वो स्पिनच रोल बना देती है। तभी उसकी आंटी को कुछ पेपर्स मिलते हैं और उनको उसके कनाडा जाने के बारे में पता चल जाता है। तभी सारे रिलेटिव्स रोल्स को खाते हैं और बीमार हो जाते हैं। उन तक मैगजीन और स्पिनच रोल को लेकर रोते रोते रूफ पर चली जाती है। तभी वो Kim Shin को बुलाती है और उसे बताती है कि वो कनाडा को बहुत ज़्यादा मिस कर रही है, क्योंकि अपनी लाइफ में सबसे ज़्यादा खुश वो कनाडा में ही हुई थी। उन तक घर नहीं जाना चाहती क्योंकि अभी भी उसके घर में रिलेटिव्स हैं और अगर वो घर गई तो उसकी आंटी उनकी इंसल्ट करेगी और उससे भी ज़्यादा एम्बेरसमेंट फील और उसे भी बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट फील होगा। तभी डीमन सारी रात उन तक के साथ स्पेंड करने का डिसाइड करता है। रात को दोनों नाइट वॉक के लिए जाते हैं, पर उन्हें एक स्कूल की गर्ल देख लेती है और उनकी वीडियो बनाकर सभी को भेजने की कोशिश करती है कि तभी कार आकर उसका फ़ोन छीन ले जाती है। उन तक फिर से जॉब ढूँढने की कोशिश करती है और उसे एक एड में जॉब मिल जाता है, पर इस बार उसे जॉब काफ़ी इजीली मिल जाता है। ये बात वो Kim Shin को शेयर करती है। Kim Shin अपने नेफ्यू को अपनी आइडेंटिटी का सीक्रेट बताने का डिसाइड करता है, बट उसे पता चलता है कि उसका नेफ्यू उस सीक्रेट को पहले से ही जानता है। आगे के सीन में हम देखते हैं कि जिस कैफ़े में उन तक काम करती है वहाँ पर महीनों से कोई भी कस्टमर नहीं आया होता, बट फिर बट फिर भी अभी वहाँ की मालकिन अच्छी होती है और वो अपने एम्प्लॉयज़ को अम्ब्रेला देती है। एक दिन मालकिन एक फॉर्चून टेलर से मिलने के लिए जाती है जो उसे बताती है कि जो जल्दी ही एक एक हैट वाले बंदे से मिलने वाली है और हैट वाला बंदा ग्रीम रीपर होता है। Kim Shin अपने घर पर होता है और वो वेट करता है कि उन तक उसे कैफ़े पर इनवाइट करेगी। उन तक उसे इनवाइट भी करती है, पर जो कैफ़े में पहुंचता है वो Kim Shin नहीं बल्कि ग्रीम रीपर होता है। दोनों डीमंस एक दूसरे को पहचान लेते हैं और दोनों आपस में बात करते हैं और Kim Shin ग्रीम रीपर से कहता है कि वो उसको अपनी ब्राइड के साथ नहीं ले जा सकता। ये बात सुनकर ग्रीम रीपर वहाँ से चला जाता है। Kim Shin अपने फ्रेंड को ये सारी बातें बताता है। वो कहता है कि ये सब उस लड़की के कैरेक्टर या ब्यूटी की वजह से नहीं बल्कि हज़ारों सालों पहले वो किसी इंसान को ढूंढ रहा होता है जो उसमें कुछ स्पेशल देखे, और उसकी ये विश तब पूरी होती है जब उसे उसकी ब्राइड मिलती है। उन तक प्रॉमिस करती है कि वो कभी भी Kim Shin को अपना मेट नहीं बुलाएगी। घर वापस आने के बाद Kim Shin ग्रीम रीपर को बताता है कि उन तक उसके अंडर प्रेजेंस वर्ड को नहीं देख सकती, बट इस बात का ये मतलब नहीं कि ग्रीम रीपर उसे अपने साथ ले जाए। अगले कुछ दिनों तक Kim Shin और उन तक एक दूसरे से नहीं मिलते, पर उन तक के मन में बार बार डीमन के वर्ड्स आ रहे होते हैं। वो उसे अपनी मेमोरी में परमानेंटली इरेज करना चाहती है। ये सब डीमन सहन नहीं कर पाता और वो डिप्रेस हो जाता है। तभी ग्रीम रीपर और उसका फ्रेंड डीमन की हेल्प करने की कोशिश करते हैं। वहीं दूसरी ओर उन तक अपने काम पर ही रहने लग जाती है। एक दिन जब उन तक अपने बेड पर लेटी हुई होती है तो उसे एक स्ट्रेंज गोस्ट की याद आती है, जिसने उसे एक बार स्कूल के बाहर एक बार डीमन बुलाया होता है। तभी उस घोस्ट को ढूँढने के लिए वो चली जाती है। जब वो घोस्ट से मिलती है तो वो उसे मम्मी के साथ हुए इंसिडेंट के बारे में बताती है, जो कि वेस्टलैंड में हुआ था और कैसे वो उसे फिर से वापस से लाइफ में लाता है। वो उसे सारी बातें बताती है। Kim Shin घोस्ट और उन तक के बीच हुई कॉन्वर्सेशन को सुन रहा होता है और उससे पता चलता है कि उन तक गिल्टी फील कर रही है। आगे के सीन में हम देखते हैं कि उन तक कैफे पर आती है और अपनी मालकिन से कहती है कि उसने उनकी नाइस को बहुत मिस किया। तभी वहाँ पर गैंगस्टर्स आ जाते हैं और उन तक से पैसों की डिमांड करते हैं, बट वो उन्हें पैसे देने से मना कर देती है। तो वो उन तक को पकड़कर अपनी कार में ले जाने की कोशिश करते हैं और उसी समय वहाँ पर वो डीमन को याद करती है और डीमन ग्रीम रीपर दोनों साथ मिलकर उसे बचा लेते हैं। आगे की कहानी में हम देखते हैं कि उन तक बुक स्टोर में जाकर अपनी मेमोरीज को दफनाने की कोशिश करती है और मेपल लीफ को वहीं छोड़कर चली जाती है कि तभी बाय चांस डीमन का नेफ्यू भी उसी स्टोर में बुक रिटर्न करने आ जाता है, जो उसे और वो बिना उन तक को देखे वहाँ से चला जाता है। ओल्ड लैंडलॉर्ड को उसका ग्रैंडसन डीमन से मिलने के लिए रोकता है, बट ओल्ड लैंडलॉर्ड उसकी बात नहीं सुनता और डीमन से मिलने के लिए हाउस में एंटर करता है और वहीं उसकी मुलाकात होती है ग्रीम रीपर से, जो कि लिविंग रूम में रेस्ट कर रहा होता है। ओल्ड मैन का ग्रैंडसन ये बात अच्छे से जानता था कि ओल्ड मैन बाहर के किसी भी इंसान को हवेली में आने का इजाज़त नहीं देगा, इसलिए वो सब दोस्त मिलकर एक बार नाटक करते हैं जिसमें वो ग्रीम रीपर को Kim Shin का बेस्ट फ्रेंड बना देते हैं और ऐसे प्रिटेंड करते हैं कि जैसे ग्रीम रीपर उनसे मिलने के लिए उनके घर में आया है और इसी के लिए वो कुछ दिनों के लिए उनके घर में स्टे कर सकेंगे। आगे हम देखते हैं कि ओल्ड मैन घर में रह रहे हैं ग्रीम रीपर को आंगन में बैठा हुआ देखकर बहुत गुस्सा करता है, जिससे ग्रीम रीपर को भी जिससे ग्रीम रीपर को भी गुस्सा आ जाता है कि तभी वहाँ पर डीमन आ जाता है और उनके साथ प्रैंक करने लगता है। तभी वहाँ पर डीमन का नेफ्यू भी आ जाता है, बट डीमन अपने नेफ्यू को अंदर आने नहीं देता। वो उसे अभी भी उसकी बिना परमिशन के घर रेंट पर देने के लिए नाराज होता है। ग्रीम रीपर वाइट डोरमेट पर ब्लड लगाकर अपने दोस्त के साथ हुए प्रैंक का बदला लेता है। कैफे के ओनर को पता चलता है कि उन तक पिछले कुछ दिनों से कैफे में ही सो रही है और उन तक को डर होता है कि कहीं ओनर इस बात का पता ना लगा ले और वो उसको उसकी जॉब से निकाल ना दे, बट उसकी ओनर उसको जॉब से नहीं निकालती, बल्कि उसे पे चेक देती है और उसे कैफे में सोने की परमिशन भी दे देती है।
इसके बाद उन तक खाना बना रही होती है, बट उसका खाना जल जाता है और जले हुए खाने की स्मेल सभी जगह फैल जाती है। Kim Shin ये सब देखकर हंसने लगता है। Kim Shin उन तक के पास आता है। दोनों फिर से लड़ने झगड़ने लगते हैं। उन तक को बाहर अपने साथ डेट पर जाने के लिए मनाता है। पहले उन तक मना कर देती है, बट फिर बाद में वो उसके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है। सारे रास्ते डीमन ये बात पता करने की कोशिश करता है कि क्या उन तक उसकी स्वॉर्ड को नोटिस करेगी या नहीं, बट बट उन तक डीमन से बात करने में इंटरेस्टेड नहीं होती। आगे के सीन में हम देखते हैं कि ग्रीम रीपर कपल को ज्वाइन कर लेता है। उन तक ये सोचकर पैनिक हो जाती है कि ग्रीम रीपर उसके लिए ही आया है और इसलिए उसने उन दोनों को ज्वाइन किया है। ग्रीम रीपर डीमन को ट्रस्ट दिलाता है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड उन तक को हिप्नोटाइज नहीं करेगा। ग्रीम रीपर डीमन को ट्रस्ट दिलाता है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड उन तक को हिप्नोटाइज करेगा और फिर उसे स्वॉर्ड के बारे में पूछेगा। इससे इसके पहले कि ग्रीम रीपर कुछ कर पाता, उसे एक अर्जेंट कॉल आता है और उसे वहां पर जाना पड़ता है। कपल को कुछ टाइम अकेला स्पेंड करने को मिल जाता है। दोनों लवर्स बात करना स्टार्ट कर देते हैं। कॉन्वर्जेशन और भी इंटरेस्टिंग बनने लगता है। Kim Shin कन्फेस करता है कि कैफे गर्ल और उसके बॉयफ्रेंड को वो इस दुनिया में पनिश करने के लिए लेकर आया है, क्योंकि उन्होंने अपनी पास्ट लाइफ में बहुत सारे बुरे काम किए होते हैं। डीमन एक बार फिर से उन तक को बोलता है कि वो डीमन की ब्राइड नहीं है, जिसे सुनकर उन तक चिढ़ जाती है और वहां से चली जाती है। डीमन के नेफ्यू को ये लगता है कि उसके अंकल का दोस्त जो उनके साथ रह रहा है वो कोई और नहीं बल्कि ग्रीम रिपर है और उनकी ही वजह से घर बहुत मेसी रहता है कि तभी सभी मिलकर बातें करने लग जाते हैं। नेफ्यू ग्रैंडफादर से बात करने की कोशिश करता है जो कि उनके घर की कंडीशन को देखने के लिए आए हैं और फिर नेफ्यू को ये बात पता चलती है कि ग्रैंडफादर पहले से ही ग्रीम रीपर और डीमन के सच के बारे में जानते हैं और इसी के साथ उसे ये भी पता चलता है कि उसे ग्रैंडफादर शिनानगिन्स के बारे में भी जानते हैं। ये सब पता चलने के बाद उसके यकीन उसे यकीन हो जाता है कि उसके ग्रैंडफादर उससे अब और मनी नहीं देंगे जिसे वो अपने एक्सपेंसेस को मेंटेन कर सके, इसलिए वो उनके सामने रिच होने का शो ऑफ करता है और दूसरी और क्लर्क से क्रेडिट कार्ड के लिए भीख मांगता है। आगे हम देखते हैं कि ग्रीम रीपर स्टोर में जाता है, लेकिन उसे रास्ते में डीमन मिल जाता है और डीमन उससे पूछता है कि क्या वो उसी गर्ल से मिलने जा रहा है। बट ग्रीम रीपर डीमन को प्रॉमिस करता है कि वो गर्ल को कोई हार्म नहीं करेगा। उसे लगता है कि वही डीमन की ब्राइड है।
Kim Shin अपनी गर्लफ्रेंड के घर पर जाता है और उसे बताता है कि उसने उन तक को बहुत मिस किया और वो उससे ही देखने के लिए उसके घर आया है। इतना कहकर वो अपने घर वापस चला आता है और अपना सामान पैक करने लगता है। Kim Shin ये टाउन छोड़कर जा रहा होता है, बट ये बात वो उन तक को नहीं बताता। इसी टाइम पर ग्रीम रीपर ब्रिज पर खड़ा हुआ होता है, जहाँ पर एक ब्यूटीफुल गर्ल कुछ सामान सेल कर रही होती है। गर्ल उसे रोक लेती है कि तभी वो एक टॉर्टोइज रिंग को नोटिस करता है, जो कि टेबल पर रखी हुई होती है। ग्रिम रीपर वुमेन से उस रिंग को बाय करना चाहता है और वो गर्ल से उसका प्राइस पूछता है, पर वो वुमन उसे कहती है कि ग्रिम रीपर उसे पैसे ना देकर अपना नंबर दे दे और उसे कॉल करे। ये सब वहाँ पर खड़े काफ़ी लोग देख रहे होते हैं। इतने में ही Kim Shin को अपनी प्रिंसेस का पोर्ट्रेट मिलता है और उसे देखकर उसे वही दिन याद आ जाता है जिस दिन उसकी डेथ हुई थी। उन तक अपने कैफ़े में काम कर रही होती है। उन तक अपने घर जाती है, जहाँ पर उसकी लैंड लेडी उसे अपना सामान पैक करने को कहती है और वो अपना सामान लेकर अपने कैफ़े में आ जाती है। नेक्स्ट डे उन तक की टीचर उसे अपने ऑफिस में बुलाती है और उसे पूछती है कि क्या उसने स्कूल में स्मोकिंग की है। उन तक मना कर देती है, पर उन तक की टीचर को उसकी कोई भी बात पर विश्वास नहीं होता और वो उसे कहती है कि वो झूठ ना बोले और वो उसे बहुत ज़्यादा डांट भी लगाती है। ऐसे हार्श वर्ड सुनकर उन तक को बहुत हर्ट होता है और वह रोने लगती है। रोते रोते वो अपनी मम्मा को याद करती है जो अब इस दुनिया में नहीं है। उन तक अपनी मम्मी से अपनी लाइफ ही कंप्लेन करती है और कहती है कि उसकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस और प्रॉब्लम है, जिसे फेस कर जिसे फेस कर पाना उसके लिए अब और भी मुश्किल होता जा रहा है कि तभी वहाँ पर डीमन आ जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के ऊपर अम्ब्रेला रखता है और उन तक से उसके हाल के बारे में पूछता है। उन तक डीमन को मेपल लीफ देती है, जिसे देखकर डीमन समझ जाता है कि अब उसका उनके साथ ब्रेकअप होने वाला है और वो सोचता है कि अच्छी बात है जो वो टाउन छोड़कर जा रहा है, जहाँ पर सभी लड़के रह रहे होते हैं। उसकी एरिया में एक बेल रिंग होती है जो कि सिक्सटी इयर्स में पहली बार वहाँ के लोगों ने सुनी होती है। तभी उनके घर के डोर बेल रिंग होती है। ग्रिम रीपर डोर खोलने ही जाता है। जब वो डोर को खोलता है तो वो देखता है कि उन तक डोर पर खड़ी हुई है। डीमन से मिलने आई होती है। उन तक डीमन को बताता है कि वो स्वॉर्ड को देख सकती है, जिसे डीमन की डेथ हुई थी। Kim Shin को उन तक के वर्ड्स पर बिलीव नहीं होता। उन तक कहती है कि वो ये बात उसे प्रूव कर सकती है। वो एक स्ट्रेंज ऑब्जेक्ट की तरफ अपनी फिंगर कर ये बात प्रूव कर देती है। उन तक डीमन को बताती है कि वो स्वॉर्ड को पहले मीटिंग से ही देख सकती है, पर उसे लगता था कि अगर उसने इस बारे में डीमन से बात की तो वो इम्पोलाइट होगा, इसलिए उसने कभी भी डीमन के साथ इस बारे में बात नहीं की।
ये सभी बातें सुनकर Kim Shin डर जाता है और वो अपने फ्रेंड ग्रीम रीपर के पास जाता है और उसे कहता है कि वो नहीं चाहता कि उसकी गर्लफ्रेंड उसे स्वॉर्ड से किल करे, जैसे कि रूल्स उसके लिए है। डीमन का फ्रेंड उन तक के पास आता है और उसे उनके साथ रहने के लिए कहता है, क्योंकि उन तक के सभी रिलेटिव्स जा चुके हैं और उसके पास रहने की भी कोई जगह नहीं बचती है, इसलिए वो उन तक को उनके ही घर में रहने के लिए कहता है। उन तक ग्रीम रीपर को देखती है और सोचती है कि अगर अब उसे मरना भी पड़े तो वो आराम से मर सकती है। डीमन उन तक को बाय करने की कोशिश करता है। वो उन तक को फाइव मिलियंस ऑफर करता है, पर उन तक को कहता है कि वो इन पैसों से एक अपने लिए घर ले ले और अपनी आगे की ज़िंदगी को अच्छे से जिए, बट इस बार पर उन तक डीमन को मना कर देती है। उन तक डीमन से कहती है कि वो एक नॉर्मल लाइफ जीना चाहती है। वो भी चाहती है कि वो अपनी लाइफ में अपने हस्बैंड और अपने बच्चों के साथ रह सके। Kim Shin ये सब सुनकर सोचने लग जाता है और वो उन तक को एक्सेप्ट नहीं कर पाता। आगे के सीन में हम देखते हैं कि ग्रैंडसन अपने फादर ग्रैंडसन अपने ग्रैंडफादर को सब कुछ बता देता है, जिसे सुनकर ग्रैंडफादर उन तक को उनके घर में एक बेस्ट रूम दे देते हैं रहने के लिए। और ग्रैंडफादर उन तक से कहते हैं कि वो और उनका ग्रैंडसन के लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे। अगर उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई तो वो उसे कह सकती है और वो यहाँ पर आराम से कंफर्टेबल होकर रह सकती है। अब लाइफ में पहली बार उन तक को घर जैसा फील होने लगता है, बट उसे एक बड़े रूम में अकेले रहने से डर लगता है। ग्रैंडफादर अपने ग्रैंडसन को उन तक का ध्यान रखने के लिए कहता है। Kim Shin थोड़ा बेटर फील नहीं कर रहा होता, इसलिए वो बहुत सारे पिल्स एक बारी में खा लेता है और यही पिल्स ग्रीम रिपर भी खा लेता है जब उससे अपनी हेल्थ अच्छी फील नहीं होती। बाइपोलर डिसऑर्डर के सिम्टम्स के बारे में टीवी पर न्यूज़ आने लगती है। डीमन अपने टीयर्स को रोक नहीं पाता और ये सोचकर रोने लगता है कि अगर उसकी गर्लफ्रेंड ने उसमें से स्वर्ण निकाल दी तो वो मर जाएगा। उन तक रेन को देखती है और वो सोचती है कि उसका बॉयफ्रेंड भी सैड होगा और उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता कि वो रीज़न के बाहर में सोच सके, क्योंकि उसे डीमन के नेफ्यू के साथ स्कूल में जाना पड़ता है जो कि ओल्ड मैन का ऑर्डर होता है और उसे फॉलो करना होता है। रास्ते में जाते हुए नेफ्यू उन तक से पूछता है कि क्या वो जानती है कि उसके रिलेटिव्स कहाँ हैं और क्यों गायब हो गए हैं, बट वो उसे बताती है कि वो इस बारे में कुछ भी नहीं जानती। तब तक नेफ्यू उसे बताता है कि उसके रिलेटिव्स ने गोल्ड चुराया है और जब वो उसे सेल करने के लिए गए तो ज्वेलर्स की शॉप पर जाते ही उन्होंने उनको पुलिस ने पकड़ लिया। उसकी आंट सारा ब्लेम अपनी नाइस पर लगा देती है, बट आंट को उसका नाम और एड्रेस याद नहीं होता। वो ऐसा पुलिस से कहती है। आगे हम देखते हैं कि रीपर उसी गर्ल को मिस करता है जिससे वो एक बारी मिला था। वो उसे दोबारा मिलने की होप में उसी सेम प्लेस पर चला जाता है जहाँ पर वो उसी लड़की से पहली बार मिला हुआ था। ग्रीम रिपर अपनी पोस्ट छोड़कर वापस से अपने वर्क पर जाना पड़ता है और उसे ये बात जानकर बहुत हर्ट फील होता है। उन तक एक बार फिर से अकेला फील कर रही होती है और एक घर के डोर को नॉक करती है, पर कोई भी डोर खोलने के लिए नहीं आता और वो वहाँ से चली जाती है। डेड ओल्ड मैन का डीमन अपने घर में वेलकम करता है। दोनों एक दूसरे को ग्रीट करते हैं और थैंक्स बोलते हुए उनके और अपने मेमोरेबल दोस्ती के लिए थैंक्स बोलते हैं। डीमन ओल्ड मैन को एक टी का कप टोस्ट करता है और विश करता है कि अब डेड ओल्ड मैन को हेवन मिल। Kim Shin को कैंडल्स की स्मेल आ जाती है और वो घर आ जाता है जहाँ पर उन तक उसका वेट कर रही होती है। उन तक ये सोचकर बड़ी दुखी होती है कि उसका फियांसे उसे अवॉइड कर रहा है। डीमन उन तक को सब कुछ एग्जैक्टली बताने में हेजिटेट करता है और उससे डिनर के लिए इनवाइट करता है। रात को दोनों साथ में टाइम स्पेंड करते हुए डिनर करते हैं, जिसमें डीमन ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है और एक्सेप्ट करता है कि वो उन तक को लाइक करता है और उससे कहता है कि सिर्फ वही उसके अंदर के स्वॉर्ड को निकाल सकती है। बट वो उन तक को ये बात नहीं बताता कि स्वॉर्ड स्वॉर्ड को उससे अलग करने के बाद उसकी डेथ हो जाएगी और दोनों फर्स्ट स्नोफॉल के लिए स्वॉर्ड निकालने के लिए अग्री हो जाते हैं और वो दोनों फर्स्ट स्नोफॉल के टाइम स्वॉर्ड निकालने के लिए अग्री हो जाते हैं। आगे के सीन में हम देखते हैं कि नेक्स्ट डे उन तक जब स्कूल जाती है तो वो देखती है कि ट्रीज पर चेरी ब्लॉसम हुए हैं। वो सभी, वो भी सारी सिटीज़ में सभी को लगता है कि ये नॉर्मल बात है, बट ये बात सिर्फ डीमन के फ्रेंड को पता होती है कि ऐसा इससे हुआ है और ऐसा इसलिए हुआ होता है क्योंकि रात के समय कुछ अच्छा हुआ होता है, इसलिए ट्रीज पर पिंक कलर के फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं। नेक्स्ट डे डीमन को उसका नेफ्यू कैफे में लेकर जाता है। डीमन का सर बड़ी जोर से दर्द कर रहा होता है और ऐसा रात को ड्रिंक करने की वजह से होता है और उसे याद आता है कि ड्रिंक करने के बाद उसने अपने फियांसे को स्वॉर्ड के बारे में सब कुछ बता दिया है। ग्रीम रीपर टाउन में वॉक करने के लिए जाता है और वो इसी होप से जाता है कि शायद उसे वो लड़की वापस से दिख जाए जिसे वो मिलना चाहता है। उन तक जब तक स्कूल में जाती है तो उसके कुछ क्लासमेट उसे परेशान करते हैं और उसका बिजनेस कार्ड ले लेते हैं, जो कि उसके पास उसकी मॉम का लास्ट गिफ्ट होता है। वो उसे ऑर्फन ऑर्फन कहकर परेशान करने लगते हैं और एक लड़की के हाथ में सिगरेट होती है जिसे यूज़ करके वो उन तक को हार्म ही करने वाली होती है कि तभी वहाँ पर उनकी टीचर आ जाती है और टीचर को सारा सच के बारे में पता चल जाता है। उन तक के साथ जस्टिस होता है और इन सब में उन तक की एक घोस्ट फ्रेंड ने उसकी हेल्प की हुई होती है। कपल्स एक रेस्टोरेंट में लंच करने के लिए जाते हैं जहाँ पर डीमन उन तक से पूछता है कि क्या वो सच में उसके अंदर के स्वॉर्ड को देख सकती है और अगर वो देख सकती है तो क्या उसे बता सकती है कि वो कैसा दिखता है। इस बात पर उन तक डीमन को कहती है कि अगर डीमन चाहे तो वो उस स्वॉर्ड को ड्रॉ कर कर उसे दिखा सकती है, बट डीमन इस बात के लिए मना कर देता है और फिर वो डीमन स्वॉर्ड के अपीयरेंस के बारे में बताती है।
बात को चेंज करने के लिए डीमन फाउंटेन के वाटर से स्वॉर्ड की फिगर बना देता है, बट उन तक इसे देखकर खुश नहीं होती क्योंकि उसका मूड खराब हो जाता है। उसे ये बात बहुत फील होती है कि उसके पास सुपर पावर्स क्यों नहीं है। आगे के सीन में हम देखते हैं कि उन तक अपने लवर के लिए एक बुक पार्क में छोड़कर चली जाती है और उसे एक लेटर लिखती है जिसे वो होटल के मेल बॉक्स से भेजती है। जब उन तक वापस आती है तो वो खुशी से रोड क्रॉस कर रही होती है और उसे ऐसा करते उसके वॉक करने पर फ्लावर ब्लूम्स होते हुए देखकर डीमन को खुद पर यकीन हो जाता है कि उससे सच में प्यार हो गया है। इसी के साथ अभी के लिए ये ड्रामा हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको ड्रामा का थर्ड पार्ट देखना हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।